नमस्कार आप देख रहें The UP Headlines मैं हूँ आपके साथ आमना योगी सरकार बालीकाओं के सुरक्षा के लिए अभियान चला रही है जिसका नाम बालीका सुरक्षा एवं जाग्रुता अभियान है इस अभियान को कवच नाम से भी जाना जाता है इस अभियान के तहट प्रदीश भर के सभी स्कूलों में गुड टच बैट टच के बारे में बालिकाओं को जागरूत किया जा रहा है लखनाओं के बिजनवार स्तिक बिमला इंटरनाशनल पब्लिक स्कूल में छात्राओं को गुड टच और बैट टच के बीच का अंतर समझाया गया इस कारिक्रम में कक्षा 5 से 12 तक के लगभग 90 बालिकाओं ने हिस्सा लिया इसके साथ साथ बच्चों को ये भी बताया गया कि यदि उनके साथ ऐसी घटना घटती है तो वो निशुलक हेल्प लाइन नंबर जैसे 100 नंबर लोकल पुलिस, 181 बालिका महिला हेल्प लाइन, 10 नब्बे वुवेन पावर लाइन और 10 अन्ठानबे चाइड लाइन की मदद ले सकते हैं मैसेल्फ सपनावपाद्या, आइम फ्रॉम गौर्वर्मेंट हाई स्कूल कुरॉने पंदर तारिक को डियेम आफिस कलेक्टरेट में एक मीटिंग हुई थी जिसमें मुझे एज रिसोर्स पर्सन बुलाए गया था तो सियन की तरफ से एक प्रोग्राम चला है जा रहा है जिसका नाम है बालिका सुरक्षा जागुता अभियान और इसका एक नम कवच भी रखा गया है इस प्रोग्राम में हमें स्कूलों में जा करके लड़कियों को छात्राओं को गुड टच, बाड टच के बारे में जानकारी देनी होती है और कुछ help line number जो government ने जारी किये हैं, जो बिल्कुल toll free number है, इसके बारे में बालिकाओं को बताना है Myself, Dr. Lattab, I am a student of 11th standard in the International Public School, Mayor Jundrawar Today, sensitization program organized in our school about good touch and bad touch Now, we are able to take precautions in future for our safety Myself, Dr. Sagnasi, I am principal of Vimla International Public School Today's program is sensitization of good touch and bad touch Sapna Upadhyaya from DIRS office, she is telling about this program in our school How we know the good touch and bad touch She sensitized our children from class 5th to 12th So, our children know about what is the sensitization How can we know what is good touch and what is bad touch My name is Marisha, I am a student of Vimla International Public School I am a student of Vimla International Public School So, if you have a bad feeling, we can dial it to us This was our Sambhada Ka Zishan Hashmi's report This is our story for all our stories And we are watching The UP Headlines The U.P. Headlines The U.P. Headlines